आमोस भविश्य वक्ता की पुस्तक अध्याए एक आमोस तकोई जो भेड़ बक्रियों के चाराने वालों में से था उसके ये वचन है जो उसने यहुदा के राजा उज्जीहके और योवाश के पुत्र इस्राइल के राजा येरोबाम के दिनों में भुल्डोई से दो पहले इस्राइल के विशे में दर्शन में देख कर कहें यहोवा सियोन से गरजेगा और येरुशलेम से अपना शब्द सुनाएगा तब चर्वाहों की चराया विलाप करेंगी और करमिल की चोटी जुलस चाहेगी यहोवा यो कहता है कि दमिश्क के तीन क्या बरंचार चोड़ूंगा क्योंकि उन्होंने गिलात को लोहे के दावने वाले यंत्रों से रवंध डाला है इसलिए मैं हजायल के राजभवन में आग लगाऊंगा और उससे बेहंदन्द के राजभवन की भस्म हो जाएगे और मैं दमिश्क के बेंडों को तोड़ डालूंगा और आवे नाम तराई के रहने वालों को और एदेन के घर में रहने वाले राज दंडधारी को नाश करूंगा और आराम के लोग बंधुए होकर कीर को जाएंगे यहवा का यही वचन है यहवा यो कहता है कि अज्जा के तीन क्या बरंचार अप्रादों के कारण मैं उसका न छुड़ूंगा क्योंकि वे सब लोगों को बंधुए करके ले गए कि उन्हें एदुम के वश में कर दे इसलिए मैं अज्जा की शहर पनाह में आग लगाऊंगा और उससे उसके भवन भस्म हो जाएंगे और मैं अश्तोत के रहने वालों को और अश्कलोन के राज को नाश करूंगा और मैं अपना हाथ एक्रोन के विरुद्ध चलाऊंगा और शेश पलिष्ती लोग नाश होंगे परमिश्वर यहोवा यही वचन कहता है यहोवा यो कहता है कि सोर के तीन क्या परण चार अप्राधों के कारण मैं उसका दंड न छोड़ूंगा क्योंकि उन्होंने सब लोगों को बंधुआ करके एदों के वश्मे कर दिया और भाई किसी वाचा का स्मरन न किया इसलिए मैं सोर की शहर पनाहा पर आग लगाऊंगा और उससे उसके भवन भी भस्म हो जाएंगे यहोवा यो कहता है कि एदों के तीन क्या बरंचार अप्राधों के कारण मैं उसका दंड न छोड़ूंगा क्योंकि उसने अपने भाई को तलवार लिये हुए खदेड़ा और कुछ भी दया न की परंतु क्रोध से उनको लगातार सदा फारता ही रहा और वह अपने रोश क अरंत काल के लिए बनाए रहा इसलिए मैं तेमान में आग लगाऊंगा और उससे बोस्तरा के भवन भस्म हो जाएंगे यहोवा यो कहता है कि एदों के तीन क्या बरंचार अप्राधों के कारण मैं उसका दंड न छोड़ूंगा क्योंकि उन्होंने अपने सिवाने को बढ चीर डाला इसलिए मैं रब्बा की शहर पना में आग लगाऊंगा और उससे उसके भवन भी भस्म हो जाएंगे उस युद्धे के दिन में ललकार होगी वह आंधी बरन बावंडर का दिन होगा और उनका राजा अपने हाकिमों समेथ बंधुआए में आज जाएगा का यही वचन है